Welcome to Eklavya स्नातक and I am Sachin. And आज की इस वीडियो में हम सभी देखने वाले हैं ईवीएस से unit 3 Natural Resources का ये सेकंड पार्ट है। अगर आपने इसके बाकी के पार्ट देखने हैं तो आप इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में चले जाना, आपको प्लेलिस्ट का लिंक मिल जाएगा, वहां पे जाकर आप बाकी के पार्ट्स भी देख पाएंगे। और आज की इस वीडियो में हम water resources के बारे में पढ़ने वाले हैं। aec सब्जेक्ट है, सेमेस्टर 1 2 सभी स्टूडेंट्स के लिए हेल्पफुल है, चाहे आप बीए ऑनर्स से हो चाहे आप B.A Programme से हैं। आपको बता दूं कि अगर आपकी कोई क्वेरी है, आप कुछ पूछना चाहते हैं तो इंस्टाग्राम पे आप अपना मैसेज भेज सकते हैं, यूजर नेम आप सभी के सामने लिखा हुआ है। और अगर आप इस पूरे चैप्टर के नोट्स की पीडीएफ चाहते हैं तो हमारा Telegram Group जो है Eklavya स्नातक 1, इसको ज्वाइन करिए, आपको सारी पीडीएफ्स वहां पर अवेलेबल करवा दी जाएगी। और सिलेबस की बात करें तो यूनिट 1 हमने कंप्लीट कर ली है, यूनिट 2 भी कंप्लीट हो चुकी है। unit 3 की बात करें तो लैंड रिसोर्सेज वाला आपका पार्ट 1 है, आज हम जो पढ़ रहे हैं वो पार्ट सेकंड water resources का है, फिर पार्ट 3 आएगा और फिर उसके बाद पार्ट 4 आएगा। सो आप बिल्कुल भी आपको भटकने की जरूरत नहीं है, इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में लिंक आपको प्रोवाइड कर देंगे, बस एक क्लिक करना है और सारी वीडियोस आपके सामने। सो आगे बढ़ते हैं। Water resources आप सभी जानते हैं, पानी जल है तो जीवन है, ठीक है, पानी के बिना हमारी life is not possible. So हमारा जो प्लेनेट अर्थ है उसको ब्लू प्लेनेट भी कहा जाता है। क्यों कहा जाता है? क्योंकि लगभग 3/4 जो एरिया है वो वाटर से ही कवर्ड है, जो हमारा सरफेस है। And without water life on earth is impossible. हम हर तरीके के अगर हम देख लें, चाहे कोई बैक्टीरिया हो, प्लांट हो, एनिमल हो, हर किसी की बॉडी में 60 टू 70% वाटर होता ही होता है। सो यानी कि वाटर बहुत इंपॉर्टेंट है। तो अब मैं आपको सोर्सेस बताने वाला हूं, पानी आखिर हमें कहां कहां से मिलता है। सबसे पहले नेचुरल सोर्सेस ऑफ वाटर कौन से हैं ये मैं आपको बता देता हूं। सो, इसमें सबसे पहले रेन वाटर है, अंडरग्राउंड वाटर है, लेक्स हैं, रिवर्स हैं, पॉन्ड्स हैं, ओशियंस हैं और ग्लेशियर्स हैं। सो वन बाय वन देखते हैं इन सभी को। रेन, आप अगर बारिश के पानी को कलेक्ट करते हैं, ठीक है, सो ये बहुत ही अच्छा तरीका है कंजर्वेशन का एक तरीके से। और ये जो कलेक्टेड वाटर होगा आप इसको साफ सफाई में यूज करिए, पीने के लिए यूज करिए, पौधों को पानी देने के लिए यूज करिए, नहाने के लिए यूज करिए, घर में यूज करिए, वर्क प्लेस में यूज कर सकते हैं। सो रेन वाटर एक तरीके से हमारा नेचुरल है। अंडरग्राउंड वाटर, ठीक है, ग्राउंडेड वाटर भी कहा जाता है इसको, अंडरग्राउंड वाटर भी कहा जाता है। सो आप अगर कह सकते हो कि इंडिया के जो ग्राउंड water resources हैं they are almost 10 times its annual rainfall. भाई रेनफॉल से ज्यादा हम अंडरग्राउंड वाटर यूज कर रहे हैं। लगभग 85% जो ग्राउंड वाटर है जो एक्सप्लॉइटेड हुआ है वो सिर्फ इरिगेशन के लिए हुआ है, यानी कि एग्रीकल्चर में सिंचाई वगैरह के लिए। एंड इंडिया, हमारे जो इंडिया के लोग हैं वो अंडरग्राउंड वाटर को लगभग दो गुना से भी ज़्यादा स्पीड से यूज़ कर रहे हैं, ठीक है। उनको भाई ये समझना चाहिए कि बहुत जगह पानी वेस्ट भी हो रहा है और जो एक्सेसिव ग्राउंड वाटर माइनिंग हो रही है, ठीक है, इसकी वजह से क्या हो रहा है कि लैंड सबसिस्टेंस की दिक्कत आ रही है कुछ इलाकों में, जैसे कि उत्तर प्रदेश वगैरह। पानी कम हो जाएगा, ग्राउंड वाटर जो है हमारा अंडरग्राउंड वाटर का लेवल कम हो जाएगा, तो कल को हमें ही दिक्कत होगी। फिर आता है हमारा लेक्स। लेक्स भी नेचुरल सोर्स है। लेक का मतलब होता है एक पानी से घिरा हुआ ऐसा इलाका जिसके चारों तरफ आप कह सकते हो लैंड होता है। एंड बहुत ही ज़्यादा लेक्स हैं हमारी दुनिया भर में और लेक्स लगभग हर कॉन्टिनेंट में पाई जाती हैं, हर डिफरेंट काइंड ऑफ एनवायरनमेंट में पाई जाती हैं। कुछ लेक्स स्मॉल होती हैं तो कुछ लार्ज होती हैं साइज में। फिर आते हैं रिवर्स। रिवर्स अगर हम बात करें तो हमारे देश के अंदर बारह मेजर रिवर्स हैं। गंगा, यमुना, इंडस, ब्रह्मपुत्र, कावेरी, गोदावरी, कृष्णा, महानदी, माही, नर्मदा, पेनार, तापी। कुछ इंपॉर्टेंट नाम थे। रिवर को भी आप एक तरीके से नेचुरल सोर्स मान सकते हो, जो कि सीधा पहाड़ों से आते हैं और हम हर तरीके से उस रिवर का पानी फिर हम यूज करते हैं। फिर आते हैं पॉन्ड्स। पॉन्ड्स क्या है? एक फ्रेश वाटर की बॉडी होती है, इसका पानी जो होता है वो एकदम फ्रेश ताज़ा पानी होता है। पॉन्ड और लेक में डिफरेंस ये होता है कि ये थोड़े से स्मॉल होते हैं, लेक थोड़ी सी बड़ी होती है, ठीक है, बस ये डिफरेंस है। फिर आते हैं ओशियंस। ओशियंस आप कह सकते हो कि सॉल्टी वाटर होता है इनका, बहुत बड़ा एरिया कवर करते हैं ओशियन। और हम हमारे अर्थ के अंदर हम देखें तो एक तो द अटलांटिक ओशियन है, पैसिफिक ओशियन है, आर्कटिक ओशियन है, इंडियन ओशियन है। ये कुछ इंपॉर्टेंट ओशियन के रीजन्स हैं जो कि हमारे दुनिया भर में पाए जाते हैं। ओके, आगे बढ़ते हैं। फिर आते हैं ग्लेशियर्स। ग्लेशियर्स क्या होता है? आइस के बड़े-बड़े टुकड़े होते हैं, ये पूरे जमे हुए होते हैं, large mass of perennial ice, ठीक है, बहुत बड़ा होता है ये। और ये कैसे बनता है? रीक्रिस्टलाइजेशन होता है स्नो का, जिसकी वजह से इसकी फॉर्मेशन होती है। अगर हम देखें क्लाइमेट चेंज हो रहा है, ग्लोबल वार्मिंग की वजह से ये ग्लेशियर्स पिघल रहे हैं। आप अगर अंटार्कटिका पे जाएंगे तो वो भी पूरा एक तरीके से बर्फ से घिरा हुआ है, पर वो भी अब मेल्ट होने लगा है। So it means global warming is the main reason behind it. आगे बढ़ते हैं अब हम। अब मैं आपको मैन मेड सोर्सेस बता देता हूं। देखिए, जो इंसान खुद बना रहा है, आर्टिफिशियली बना रहा है, जो नेचर ने नहीं दिया। डैम्स, डैम बनाते हैं, इंसान बनाते हैं इसको, ठीक है। डैम्स को जब हम बना रहे हैं तो भाई कहीं ना कहीं ये ह्यूमन ही इसको बनाते हैं। बोर होल्स हैं, ठीक है, जब हम जमीन में खुदाई करते हैं और उसके बाद बोर के लिए मतलब क्या करते हैं, होल करते हैं जमीन के अंदर मैनुअली, और उसके बाद पानी निकाल रहे हैं। वेल्स हो गए हमारे, कुएं जो हम बनाते हैं वो हमारे मैन मेड सोर्स हैं। कैनल्स हम बनाते हैं इरिगेशन वगैरह के पर्पज से। सो ये सारे हमारे मैन मेड सोर्सेज आते हैं वाटर के। I hope आपको ये पता ही होगा।
अब है uses of water, over exploitation of surface and ground water resources, पानी का यूसेज। सो, हमारी पॉपुलेशन रैपिडली इंक्रीज हो रही है from about 343 million independence के टाइम पे थे and over 1000 million in 2000। सो आप कह सकते हो कि इसकी वजह से एग्रीकल्चर भी बढ़ा है, इंडस्ट्रियलाइजेशन बढ़ा है, अर्बनाइजेशन काफ़ी रैपिडली हुआ है, इकोनॉमिक ग्रोथ इंप्रूव हुई है और इसकी वजह से वाटर की डिमांड में भी इंक्रीज आया है, क्योंकि भाई सभी कामों में पानी तो लगता है। ओवर यूटिलाइजेशन जो हो रहा है वाटर का अलग-अलग लेवल पर, क्योंकि लोग ज़रूरत से ज़्यादा पानी यूज़ करते हैं। हम बहुत बारी नहाते टाइम कितना पानी भाई वेस्ट करते हैं, शावर लेते हैं हम, कितना पानी इधर उधर वेस्ट होता है। आप कह सकते हो जब कपड़े धोते हैं तो कितना पानी वेस्ट होता है, बार बार ढोलते हैं, फिर करते हैं, फिर ढोल देते हैं। भाई इस तरीके से कुछ एग्रीकल्चरिस्ट भी होते हैं, कुछ किसान वगैरह, वो भी ज़रूरत से ज़्यादा पानी यूज़ कर लेते हैं। सो, ये हमारा यूसेज है और हम मिस यूज़ कर रहे हैं एक तरीके से, इतना ज़्यादा नहीं होना चाहिए, ठीक है, ओवर एक्सप्लोइटेशन कर रहे हैं हम water resources का। फिर हमारा अगला टॉपिक आता है फ्लड एंड ड्रॉट। देखिए बाढ़ आना जिसको हम फ्लड कहते हैं, हमारा जैसा जो देश है, कंट्रीज लाइक इंडिया, बांग्लादेश, जहां पर रेनफॉल आप कह सकते हो मानसून के टाइम पे आती ही आती है। सो बहुत बारी ज़्यादा हो जाए तो भाई फ्लड आ जाता है, और ना हो अगर रेनफॉल तो भाई ड्रॉट पड़ जाता है। हैवी रेनफॉल जब हो जाती है मानसून सीजन में, so it cause floods specially in low lying areas, ठीक है, यहाँ पर फ्लड्स ज़्यादा आ जाती हैं। और परसिस्टेंट जो डाउनपोर होता है, ठीक है, कॉजेस ओवरफ्लोइंग ऑफ रिवर्स, इसकी वजह से क्या होता है, लगातार बारिश होने की वजह से रिवर ओवरफ्लो कर जाते हैं और लेक्स, रिवर्स ये सारे भर भर कर बहुत ज़्यादा लेवल बढ़ जाता है और ये फिर बाढ़ बन जाती है और फ्लड्स आ जाती हैं। आज की डेट में अगर हम देखें एंथ्रोपोजेनिक, ठीक है, एंथ्रोपोजेनिक एक्टिविटीज़ हैं जो कि मेनली रिस्पॉन्सिबल हैं फ्लड लाइक सिचुएशंस के लिए, एंड हर साल कोई ना कोई स्टेट में आती ही आती है फ्लड। जैसे कि 2017, 2018, 2019 में गुजरात के एरियाज अफेक्टेड हुए, केरला में बाढ़ आई, महाराष्ट्र में बाढ़ आई। सो ये हमारा फ्लड्स का टॉपिक हो जाएगा। इस तरीके से कुछ दिखता है जब हमारी बाढ़ आती है, फ्लड्स आती है। फिर है ड्रॉट, सूखा पड़ना। सो ड्रॉट एक और प्रॉब्लम है, water resources से ही रिलेटेड है। सो जब भी एनुअल रेनफॉल लोअर रहती है नॉर्मल से, जब एनुअल एवोपरेशन काफ़ी कम होता है, सो इसकी वजह से इसका रिजल्ट होता है ड्रॉट, बहुत ज़्यादा सूखा पड़ता है, ड्रॉट पड़ता है। ग्लोबली अगर हम देखें 80 कंट्रीज हैं जो कि सेमी एरिड और एरिड रीजन्स में आती हैं, जहां पर ह्यूमिडिटी कम होती है, पानी कम होता है, रेनफॉल कम होती है, सो यहाँ पर ड्रॉट होता है। ड्रॉट होता है तो जमीन, लैंड कुछ ऐसा दिखने लगता है।
फिर अब हमारा अगला टॉपिक है international and inter state conflicts over water. So मैं आपको इंटरनेशनल एक कॉन्फ्लिक्ट पढ़ा दूंगा, जो हमारा स्टेट वाला है, कावेरी रिवर वाला है, वो मैं आपको केस स्टडीज वाले पार्ट में पढ़ाऊंगा, ठीक है। सो ये मैं आपको पहले ही बता दूं, कोई भी बच्चा कमेंट में ये ना बोले कि कावेरी वाला कहाँ है, वो एक और वीडियो आएगी, आपको मैं एक बार दिखा देता हूँ जो हमारा सिलेबस है। आप अगर इसमें गौर करेंगे, सो ये जो, अ, unit 3 से जो लास्ट पॉइंट है केस स्टडीज, इसमें कावेरी रिवर वाला दिया हुआ है। सो ये मैं आपको करवाऊंगा केस स्टडीज वाले पार्ट के अंदर। सो, अब मैं आपको ये बता देता हूँ कि इंटरनेशनल लेवल पर कौन सा कॉन्फ्लिक्ट चल रहा है। सो, देखिए मिडल ईस्ट का जो एरिया है हमारा, वहां पर वाटर कॉन्फ्लिक्ट चलता है। देखिए तीन रिवर बेसिन्स हैं, the Jordan, the Tigris Euphrates और द नाइल। तीन ये नदियां हैं, जॉर्डन, ठीक है, टिग्रिस यूफ्रेट्स और नील नदी। ये आप कह सकते हो कि मिडल ईस्ट कंट्रीज के लिए water resources यहीं से आते हैं। जो इथियोपिया नाम का देश है उसका पूरा कंट्रोल है, लगभग 80% नील नदी का जो पानी है उसके ऊपर इसी का कंट्रोल है। सूडान भी चाहता है कि ज्यादा से ज्यादा पानी उसके पास आए, और अगर ऐसा होगा तो इजिप्ट के ऊपर बैड इफेक्ट पड़ेंगे, और इजिप्ट आपको पता है डेजर्ट है, और except for a thin strip of irrigated cropland along the river Nile and its delta. So भाई आप कह सकते हो कि ज्यादातर एरिया इजिप्ट का डेजर्टेड है। पॉपुलेशन जो है इजिप्ट की वो आने वाले टाइम पे डबल हो जाएगी 20 सालों तक। सो वाटर क्राइसिस भी होंगे, भाई पानी नहीं मिलेगा तो क्या होगा वहां पे। सो लाइकवाइज एक और बैटल चल रही है लगातार पानी को लेकर, जॉर्डन, सीरिया, इजराइल, ठीक है, जॉर्डन रिवर का जो पानी है उसका कितना शेयर कौन लेगा, इसको लेकर बहुत ज्यादा प्रॉब्लम्स हैं। टर्की जो है हैज अबंडेंट वाटर, उसके पास बहुत पानी है, एंड वो प्लान कर रहा है 22 डैम्स बनाने का टिग्रिस यूफ्रेट्स जो रिवर है उसके ऊपर, ताकि हाइड्रो इलेक्ट्रिक पावर जनरेट की जा सके। बट इससे क्या होगा, ड्रास्टिक एक रिडक्शन होगा पानी के फ्लो में जो सीरिया इराक के आसपास जा रहा है। सो टर्की का ड्रीम है कि भाई वो सुपर पावर बन जाए पानी के मामले में उस एरिया की। वो चाहता है कि भाई ट्रांसपोर्ट से वो क्या करे, पानी को बेचे Saudi Arabia, Kuwait, Syria, Israel और जॉर्डन को पानी को बेचे। और प्रोबेबली ऐसा माना जा रहा है अगर अब मिडल ईस्ट में कोई वॉर होती है ना, सो वो पानी के ऊपर होगी, ना कि ऑयल के ऊपर, ठीक है। आपको पता है ना ऑयल के कितने रिसोर्सेज हैं यहाँ पर, पर पानी के रिसोर्सेज कम हो रहे हैं। सो भाई आने वाले टाइम पे वॉर हो सकती है। सो अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो कमेंट बॉक्स में आप जरूर बताना, चैनल को सब्सक्राइब कर दें एंड वीडियो को ज्यादा से ज्यादा शेयर करें। जय हिंद, जय भारत।